हाई रेनू, तुम क्या कर रही हो? हेलो प्रिया, आओ आओ, मैं कुछ चित्र बना रही हूँ हरे वाह, मैं कुछ सहायता करू तुम्हारी? हाँ, प्लीज, क्या तुम समरूप रिक्ष बना सकती हो? हाँ, बना सकती हूँ, लेकिन ये तुम्हें देखना पड़ेगा कि वे समरूप हैं या नहीं? हाँ, जरूर, समरूपता की जाँच करते समय हमें कुछ विशेश बातों का ध्यान रखना चाहिए, उनके बारे में जानना चाहोगी? हाँ, क्यों नहीं, बताओ ना? ठीक है, तो आओ इस पार्ट में हम इस विशेश पर विस्तार से चर्चा करते हैं। समरूप आकरितियां, सर्वांगसम आकरितियां, सर्वांगसम होने के क्रम में दो आकरितियां समान आकार और समान आपमाप की होनी चाहिए। समरूप आकरितियां, समरूप आकरितियों का आकार आवश्यक रूप से समान होता है, परन्तु उनका आमाप भिन हो सकता है। इस चिन्न का अर्थ है समरूप। जब आप किसी चित्र का आवर्धित चित्र प्राप्त करते हैं, तो वह चित्र समरूप चित्र होता है। स्लाइड बनाने के उद्देश से चित्र के आकार को छोटा भी किया जा सकता है। अतहा समरूप आकृतियां दो ऐसी आकृतियां होती हैं जिनका आकार समान तथा भुजाएं समानुपाती होती हैं। समरूप आकृतियां भाग दो समान भुजा संख्या वाले दो बहुभुज समरूप होंगे यदि उनके संगत को उन समान हो तथा उनकी संगत भुजाएं समान अनुपात में हो। संगत भुजाओं के समान अनुपात को बहुभुजों का स्केल कुणा कहते हैं। सभी सर्वांग सम आकृतियां समरूप होती हैं। किन्तु यह आवशक नहीं है कि सभी समरूप आकृतियां सर्वांग सम हो। उधारण निम्न आकृतियों पर ध्यान दीजे। इस पस्टता AB बटे PQ बराबर BC बटे QR बराबर CD बटे RS बराबर DA बटे SP बराबर 2 दिया है। और कौण A बराबर कौण B, कौण B बराबर कौण Q, कौण C बराबर कौण R, कौण D बराबर कौण S भी दिया है। अतहा ये वर्ग समरूप आकृतिया हैं क्योंकि इनकी संगत भुजाएं समानुपातिक हैं तथा इनके संगत कौण बराबर हैं। तिर्भुजों की समरूपता यदि किसी तिर्भुज के कौन, किसी अन्य तिर्भुज के कोणों के पराबर हूँ, तो ऐसे तिर्भुज समान कोणिक तिर्भुज कहलाते हैं समान कोणिक तिर्भुजों का आकार समान होता है परन्तु आम आप भिन्न हो सकते हैं अताह समानकोडिंक तिर्भुजों को समरूप तिर्भुज भी कहा जाता है। अत्वा हम ये कह सकते हैं कि यदि दो दिर्भुज समरूप हैं तो वे समानकोडिंक होंगे, संगत्भुजाएं समान उ पाती होंगी और उनमें से एक तिर्भुज की किनी दो भुजाओं के अंतरगत बनने वाला कोण, दूसरे तिर्भुज की संगत भुजाओं के अंतरगत बनने वाले कोण के बराबर होगा दो समान कोणिक त्रिभुजों में किन्ही दो संगत भुजाओं का अनुपाद सदैव बराबर होता है आधार भूत समानुपातिक्ता प्रमै यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समानतर अन्य दो भुजाओं को भिन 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 बिंदूओं पर प्रतिछेत करने के लिए एक रेखा खींची जाए तो वे अन्य दो भुजाएं एक ही अनुपात में सम्दुई भाजित हो जाती है दिया है एक त्रिभुज ABC में D वा E, AV तथा AC पर क्रमशाह इस प्रकारिस्थित हैं कि DE, BC के समानतर है सिद्ध करना है AD बटे DB बराबर है AE बटे EC के रचना BE को CD से मिलाइए E से AB पर एक लंब EF खींचिए उपत्ति चोकि DE समानांतर है BC के अताहत त्रिभुज BDE का क्षेत्रफल बराबर है त्रिभुज CDE के क्षेत्रफल के इसे हम समीकरन एक से चिनित करते हैं चोकि A की ही आधार पर तथा A की ही जैसे समानांतरों के मध्ध बने तिर्भुजों का क्षेत्रफल समान होता है। तिर्भुज A-D-E का क्षेत्रफल बटे तिर्भुज B-D-E का क्षेत्रफल बराबर है A-D बटे B-D-K इसे समेकरण 2 से चिन्नित कीजिए। इसी प्रकार तिर्भुज A-D-E का क्षेत्रफल बटे तिर्भुज C-D-E का क्षेत्रफल बराबर है A-E बटे C-E के। इस प्रमय का विलोम भी सत्य है जिसके अनुसार यदि कोई रेखा किसी तिर्भुज की किनी दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है तो वह रेखा तीसरी भुजा के समानतर होगी। तिर्भुजों की समरूपता के उधारण दे गई आकरिती में D-E समानतर है A-C के तथा D-F समानतर है A-E के तो सिद्ध कीजिए कि B-F बटे F-E पराबर है B-E बटे E-C के। हल तिर्भुज A-B-C में D-E समानतर है A-C के इसलिए आधारभूत समानुपातिकता प्रमेद्वारा B-D बटे D-A पराबर है B-E बटे E-C के। इसे समीकरण एक से चिन्हित कीजिए। तिर्भुज B-A-E में D-F समानतर है A-E के इसलिए आधारभूत समानुपातिकता प्रमेद्वारा B-D बटे D-A पराबर है B-F बटे F-E के इसे समीकरण दो से चिन्हित कीजिए। अब समीकरण एक और दो से हमें B-E बटे E-C पराबर B-F बटे F-E प्राप्त होता है। तिर्भुजों की समरूपता के उधारण A-B-C-D एक समलंभ है जिसमें A-B समानतर है D-C के तथा उसके विकरण परसपरबिंदू O पर प्रतिछेद करते हैं। दर्चाइए कि A-O बटे B-O पराबर है C-O बटे D-O के। हल बिंदू O से होती हुई एक रेखा E-F इस प्रकार कीजिए कि E-F समानतर हो C-D के। त्रिभुज A-D-C में E-O समानतर है C-D के। मोल भूत समानुपातिक प्रमय का प्रयोग करने पर हमें A-E बटे E-D बराबर A-O बटे O-C प्राप्त होता है। इसे समीकरण एक से चिन्हित कीजिए। त्रिभुज A-B-D में E-O समानतर है A-B के। आताहा मोल भूत समानुपातिक प्रमय का प्रयोग करने पर हमें E-D बटे A-E बराबर O-D बटे B-O प्राप्त होता है। अर्थात A-E बटे E-D बराबर है B-O बटे O-D के। इसे समीकरण दो से चिन्हित कीजिए। अब समीकरण एक और दो से हमें A-O बटे O-C बराबर B-O बटे O-D प्राप्त होगा। अर्थात A-O बटे B-O बराबर है O-C बटे O-D के। त्रिभुजों की समरूपता हे तू कसौटियां। त्रिभुजों की समरूपता हे तू तीन मुख्य कसौटियां है A-A-A या A-A, S-S-S तथा S-A-S. यदि दो तिर्भुजों में संगत कौण बराबर हों तो संगत भुजाएं समानुपातिक होंगी अर्थात उसी अनुपात में और इसलिए वे तिर्भुज समरूप होंगे। दो तिर्भुज A-B-C तथा D-E-F समरूप होंगे यदि कौण A बराबर कौण D, कौण B बराबर कौण E, कौण C बराबर कौण F और A-B बटे D-E बराबर B-C बटे E-F बराबर C-A बटे F-D. ऐसे मामले में हम तिर्भुज A-B-C समरूप तिर्भुज D-E-F लिखते हैं। यदि दो तिर्भुजों की संगत भुजाएं समानोपातिक हैं तो वे तिर्भुज समरूप होंगे। दो तिर्भुजों A-B-C और D-E-F में यदि A-B बटे D-E बराबर B-C बटे E-F बराबर C-A बटे F-D है। तो ऐसे तिर्भुज S-S-S समरूपता कसोटी के नुसरार समरूप होंगे। A-A समरूपता यदि किसी तिर्भुज के दो कोण, दूसरे तिर्भुज के दो कोणों के क्रमशह बराबर हों तो वे तिर्भुज समरूप होंगे। S.A.S. समरूपता, यदि दो तिर्भुजों में संगत भुजाओं का एक युक्म समानुपातिक हो तथा अंतरगत कौन बराबर हों तो वे तिर्भुज समरूप होंगे, तिर्भुज ABC वा DEF में कौन A बराबर कौन D और AB बटे DE बराबर BC बटे EF बराबर CA बटे FD है, तो दोनों तिर्भुज ABC तथा DEF S.A.S. समरूपता कसौटी के नुसार समरूप होंगे, उधारण, निम्न आकरिती में तिर्भुज O DC समरूप है, तिर्भुज O BA के, कौन BOC बराबर 125 डिक्री है, तथा कौन CDO बराबर 70 डिक्री है, तो कौन DOC, कौन DCO, एवं कौन OAB के माप क्या होंगे? आईए इसे हल करते हैं. DOB एक सरल रेखा है, इसलिए कौन DOC जमा कौन COB बराबर है 180C डिक्री के. अर्थात कौन DOC बराबर होगा 55 डिक्री के. जोकि तिर्भुज के तीनों कौनों का योग 180C डिक्री होता है, इसलिए तिर्भुज DOC में कौन DCO जमा कौन CDO जमा कौन DOC बराबर 180C डिक्री. जैसा कि हम पहले ही कौन DOC ग्याद कर चुके हैं और कौन CDO हमें दिया गया है, अधा हम इस समीकरण में दोनों कौनों का मान रखकर इसकी गर्णा करेंगे, जिससे हमें कौन DCO 55 डिक्री प्राब्त होगा. दिया है कि तिर्भुज ODC समरूप है तिर्भुज OBA के, इसलिए कौन OAB बराबर है कौन OCD के, क्यूंकि समरूप तिर्भुजों के संगत कौन बराबर होते हैं, अर्थात कौन OAB 55 डिक्री प्राब्त होगा. निम्न आक्रिती में यदि तिर्भुज ABE सर्वांग सम हो तिर्भुज ACD के, तो दर्शाइए कि तिर्भुज ADE समरूप है तिर्भुज ABC के. हल, दिया है तिर्भुज ABE, सर्वांग सम है तिर्भुज ACD के, इसलिए AB बराबर AC, इसे समीकरण एक से चिन्हित कीजिए. तथा CPCT द्वारा ही AD बराबर AE, इसे समीकरण दो से चिन्हित कीजिए. तिर्भुज ADE और तिर्भुज ABC में समीकरण दो को एक से विभाजित करने पर हमें AD बटे AB बराबर AE बटे AC प्राप्त होता है. कोण A बराबर कोण A, ये उभेनिस्ट कोण है. इसलिए SAS समरूपता कसोटी के नुसार तिर्भुज ADE समरूप है तिर्भुज ABC के. एक तिर्भुज ABC की BC भुजा पर एक बिंदू D इस प्रकार स्थित है. कि कोण ADC बराबर कोण BAC है. दर्शाये की CA वर्ग बराबर CB गुणा CD है. हल. कि समरूप तिर्भुजों की संगत भुजाएं समानुपात में होती है. इसलिए CA बटे CB बराबर है CD बटे CA के. अर्थात CA वर्ग बराबर CB गुणा CD है. क्या आप जानते हैं? तिर्भुज तीन भुजाओं वाला एक ऐसा बहुभुज होता है जिसमें तीन शीर्ष या कोने होते हैं. तिर्भुजों का प्रयोग आम तोर पर कलात्मक कारियों में सहायक धांचे वा आकृतियां बनाने हितू विनिर्मान में किया जाता है. विद्यार्थी अपनी कक्षाओं में जयामिती और त्रीकूण मिती सहीत तिर्भुजों के संबंध में विस्तार से सीखते हैं. तिरभुज, जायामिती तिरभुजों के कुड़ धर्मूं का एक ऐसा अध्यान है, जिसमें संबंधित तिरभुज केंद्र, तिरभुजिय रेखाएं, केंद्रिय वृत्त, तिरभुजिय घनाकार तथा अन्ने काफी कुछ समाहित है। त्रिपुजों के संदर्प में इन जयामितिये वस्तूं के प्राया उलेकनिये गुण धर्म होते हैं। सारांश आईए हमने जू कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। दो आकृतियां जिनका आगार समान हो किन्तु अमाप आवश्यक रूप से समान ना हो समरूप आकृतियां कहलाती हैं। सभी सर्वांसम आकृतियां समरूप होती हैं किन्तु इसका विलोम सत्ते नहीं है। समान भुजा संख्या वाले दो तिर्भुज समरूप होते हैं, यदि उनके संगत कौन बराबर हों, तथा उनकी संगत भुजाएं समान अनुपात में हों, अर्थात समानुपात एक. यदि तिर्भुज की एक भुजा के समान तर, कोई रेखा उसकी अन्य दो भुजाओं पर निश्चित बिंदूओं को प्रतिछेत करती हुई खीची जाती है, तो वे अन्य भुजाएं समान अनुपात में विभाजित हो जाती हैं. यदि किसी तिर्भुज की दो भुजाओं को कोई रेखा समान अनुपात में विभाजित करती है, तो वह रेखा तिर्भुज की तीसरी भुजा के समान तर होती है. यदि दो तिर्भुजों में संगत कोण पराबर हूँ, तो उनकी संगत भुजाएं समान अनुपात में होती हैं, और इसलिए वे दोनों तिर्भुज समरूप होते हैं. ए ए ए समरूपता कसौटी के आधार पर यदि दो तिर्भुजों में एक तिर्भुज के दो कोण, दूसरे तिर्भुज के दो कोणों के करम शाह बराबर हों, तो वे दोनों तिर्भुज समरूप होते हैं. ए ए समरूपता कसौटी के आधार पर यदि दो तिर्भुजों में संगत भुजाएं समान अनुपात में हैं, तो उनके संगत कौन बराबर होते हैं, और इसलिए वे दोनों तिर्भुज समरूप होते हैं SSS समरूपता कसौठी यदि किसी तिर्भुज का एक कौन, दूसरे तिर्भुज के एक कौन के बराबर हो और उन कोणों को अंतरगत करने वाली भुजाएं समान अनुपात में यानि समान अनुपाती हों, तो वे दोनों तिर्भुज समरूप होते हैं SSS समरूपता कसौठी झाल झाल